नमस्कार मैं सिद्धार सिंग ओके क्रेट में आपका स्वागत करता हूं आज मैं राम चंदर जी के पास आया हूं और राम चंदर जी का यह टी स्टॉल है आप देख सकते हैं यह छोटा था टी स्टॉल है जो की बाबा के ढवा से मात्र 50 मीटर की दूरी पर है अब के डेट में कई लोग अन नों तर्फ और आज राम चंदर जी से जानते हैं कि क्या इनके बिजनेस में कोई फर्क पड़ा इनके चाय में क्या बिकρरी बढ़ी यह या नी राम चंदर जी आप सबसे पहले आप अ अपने उमर बताईया राम अच्छा ये बताएगा कि जब से ये बाबा का ढ़ावा माई हुआ है उसके बाद आपके बिजनेस क्या की आपका भाद को फ़र्ख नहीं फार्क तो बहुत पराए बहुत कम हो गिया है इनकी धृवा चालू होने से वो चाय बनाते हैं हमारे लोग को चाय नहीं है कि आपसे कोई चाय नहीं ले रहा है यह जो आते ही नहीं पेने के लिए आप देख सकते हैं कि जबसे उनका टी श्टॉल 나는 ले सब्सक्राइब में ती छाय भी मिलता है आपreckो玩 Democrats और उनको मिलना भी चाहिए था क्योंकि उनकी जरुत थी लेकिन राम चंदर जी जैसे इस्टॉल का बिजनेश बिल्कुल कम हो चुका है क्योंकि लोग अब जो भी आ रहे हैं उनके यहां चाय पी रहे हैं और जो लोग थोड़े मोड़े यहां पीते भी थे आज की डेट में आपका सेल बहुत डाउन हो गिया है आप जो यह देख रहे हैं उनको आप अपने माध्याम से इस वीडियो के माध्याम से क्या बूलना चाहिए जिस तरह उनकी बाबा को और रहे हैं उसी तरह हमारे भी होना चाहिए क्यूंकि मैं भी 80 साल के हूँ पर किँदेरी चब पानी रहा है तो बैठ से कहां भाइज से कहां कि अपील करेंगे सुह करना हैं कि जैसा कई दाबा को दिया एक नोडना किया जाय क्योंकि उनके बिजनस तो अनका बड़ा है लेकिन इनका कम हो चुका है इस वीडियो के माद हम सही अपील करेंगे कि उतना ही प्यार राम चंदर जी को दिया जाए इनकी रोजी रोटी इसी पर टिकी हुई है और यह लोग के हीरो है क्योंकि ऐसे क्रोना काल में भी जब सारे दुकाने बन थी तो इन लोगों की दुकाने खुल कर इन लोगों ने ब तो यहां पर जरूर आए ताकि इन लोगों का भी सपोर्ट हो और हम सभी लोगों से यह अपील करेंगे कि इस मुहिम को यहां नहीं रोकना है ओके क्रेट आपको इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करेगा ताकि यह मुहिम आगे तक पहुंचे शुक्रिया आपके बिजनस का सच्चा साथी